यूनिट टेन और यूनिट इलेवन जो है, ये अब हम सब्जेक्टिव टाइप आइटम्स की डेवलपमेंट के बारे में पढ़ेंगे। इससे पीछे हम ऑब्जेक्टिव टाइप आइटम की डेवलपमेंट और उसके एडवांटेज डिसएडवांटेज पढ़ चुके हैं। अब देखिए, सब्जेक्टिव टाइप आइटम जो हैं उनमें दो तरह के आइटम्स होते हैं जिनके बारे में हम पढ़ेंगे। एक को हम कहते हैं restricted response essay type items, essay type कहलाते हैं ये जो ओपन एंडेड क्वेश्चंस होते हैं सब्जेक्टिव, उनमें एक हो गया रिस्ट्रिक्टेड रिस्पांस और दूसरा होता है एक्सटेंडेड रिस्पांस। तो आज के इस सेशन में हम एक तो पहले ये देखेंगे कि सब्जेक्टिव टाइप आइटम्स हैं क्या, और फिर उसके बाद जो रिस्ट्रिक्टेड रिस्पांस आइटम्स हैं उनके बारे में थोड़ी सी तफसील पढ़ेंगे। देखिए, सब्जेक्टिव टाइप आइटम्स को अमूमी तौर पे हम एसे टाइप सवालात कहते हैं। आपको ये ये टर्म ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं आप लोग और इसका आपको पता भी होगा, एसे टाइप क्वेश्चंस। और जो ही मैं इनका नाम लेता हूँ तो आपके ज़हन में फ़ौरन इनका स्ट्रक्चर आ जाता है कि ये एक सवाल जिसके नीचे जवाब आपने ख़ुद बनाना होता है और अमूमन ये जवाब चंद लाइनों से लेके कुछ सफ़ों तक भी मुहीत हो सकता है। सो इन इनको ये ये सवालात की किस्म जो है ये हम अमूमन इस्तेमाल करते हैं हायर ऑर्डर लर्निंग को मेज़र करने के लिए। अब हायर ऑर्डर लर्निंग से हमारी मुराद ये है कि जैसे ब्लूम की टेक्सोनोमी को वापस रेफ़र करते हैं, यानी एप्लीकेशन, एनालिसिस, सिंथेसिस और एवेल्यूएशन, इन चार लेवल्स की में से किसी लेवल की लर्निंग को अगर मेज़र करना हो तो उसके लिए ऐसे टाइप सवालात जो हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं। और इन एडिशन टू this इनके ज़रिए से आप बच्चों की जो लिखने की सलाहियत है वो भी मेज़र कर सकते हैं। आप देखिए कि ऑब्जेक्टिव टाइप आइटम्स में या तो लिखने की सलाहियत मेज़र ही नहीं होती थी, अगर थी भी तो बहुत महदूद, एक आध फ़िक्रे एक फ्रेज़ तक महदूद थी, लेकिन इसमें आप राइटिंग एबिलिटी को भी चेक कर सकते हैं। अच्छा, इनके जैसे मैंने अर्ज़ किया कि इनके लेवल ऑफ़ लर्निंग जो इनके ज़रिए से मेज़र किए जा सकते हैं उनमें अप्लाई करने की सलाहियत है, ऑर्गेनाइज, सिंथेसाइज, एनालाइज करना इसमें आ जाता है, एवेल्यूएशन है, इंटीग्रेटिंग है और राइटिंग स्किल्स हैं। जो इन इन तमाम स्किल्स को मेज़र करते वक्त ये एक साइड एडवांटेज है इसका कि इन तमाम को के इजहार के लिए स्टूडेंट को राइटिंग करनी पड़ती है, लिखना पड़ता है और उसके ज़रिए से हम उसकी राइटिंग स्किल का भी आ, फ़ैसला कर सकते हैं। इनके जवाबात जो हैं वो पाँच से दस सफ़ों तक भी हो सकता है, जैसे आपको एसे लिखने के लिए दे दिया जाता है किसी मजमून पे, और इनकी लंबाई जो है वो चंद लाइनों तक भी महदूद हो सकती है जिसमें आपको बहुत स्पेसिफिक किसी चीज़ के बारे में पूछा जाए।
ऐसे टाइप क्वेश्चंस को हम, जैसे मैंने शुरू में कहा कि दो हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। एक को आप कहते हैं रिस्ट्रिक्टेड रिस्पांस आइटम्स और दूसरों को कहते हैं एक्सटेंडेड रिस्पांस आइटम्स। इनके नामों से ही अगर आप गौर करें तो इनकी जो सिफ़ात हैं वो तयन की जा सकती हैं। रिस्ट्रिक्टेड रिस्पांस आइटम से हमारी मुराद ये है रिस्ट्रिक्ट करना, महदूद, यानी ऐसे सवालात हैं तो वो ऐसे टाइप, लेकिन उनका जवाब एक स्पेसिफिक चीज़ है और उसी के अंदर रहते हुए उन्होंने जवाब देना है। जवाब पढ़े हुए मटेरियल में से है, जो बात मैंने क्लास में पढ़ाई उसी मटेरियल के अंदर से स्टूडेंट ने जवाब को तलाश करना है और सेलेक्ट करना है, ऑर्गेनाइज करना है और प्रेजेंट कर देना है। अपने से वो कुछ लिखेगा इसकी तवक्को नहीं है इस तरह के सवालात में। जबकि इसके मुकाबले में दूसरा जो फॉर्मेट है उसको हम कहते हैं एक्सटेंडेड रिस्पॉन्स आइटम्स। तो एक्सटेंडेड से देखें लफ्ज़ से ही पता चलता है कि इसका जवाब जो स्टूडेंट देगा वो मेरे ज़रूरी नहीं कि डायरेक्टली मेरे पढ़ाए हुए मटेरियल में से होगा। मैंने जो पढ़ाया उसको समझने के बाद उसको ज़िंदगी के किसी हिस्से पे, ज़िंदगी के किसी मसले पे, किसी ऐसे सिचुएशन पे, कॉन्टेक्स्ट पे अप्लाई करने की ज़रूरत होगी जो असल में मैंने ख़ुद नहीं पढ़ाया, लेकिन उस कॉन्टेक्स्ट को हल करने के लिए जो कवानीन, जो असूल, जो इल्म चाहिए था वो मैंने पढ़ा दिया था। सो स्टूडेंट को अपने पढ़े हुए को एक्सटेंड करना है, मेरे बताए हुए के बियॉन्ड जाना पड़ेगा जवाब को देने के लिए। अगर किसी सवाल में जवाब की रिक्वायरमेंट इस नौइयत की हो तो हम कहते हैं कि ये एक्सटेंडेड रिस्पांस क्वेश्चन है। सो ये दो तरह के सवाल हैं, हम इनकी और मज़ीद तफसील भी आगे पढ़ेंगे। देखिए कि लेकिन आप जब भी इनमें से कोई भी आप ऐसे टाइप आइटम बनाएं, कोई भी सवाल बनाएं, तो आपको ये ज़हन में रखना है कि ओपन का मतलब एम्बिगुअस नहीं होता। ओपन का मतलब ये नहीं है कि पढ़ने वाले को ये समझ ही ना आ पाए कि आप पूछना क्या चाहते हैं, या वो इतना वाइड हो कि जो जिसका दिल चाहे लिख दे और आप उसको गलत ना कर सकते हो। उससे मुराद है कि हमें जब भी ओपन एंडेड सवाल बनाना है तो उसका एक उसके अंदर स्पेसिफिसिटी होनी चाहिए, उसका स्पेसिफिक आंसर होना चाहिए और उसको जवाब को हल करने के लिए स्टूडेंट को कुछ कुछ चीज़ों की, कुछ सलाहियतों की ज़रूरत ज़रूर पड़े ताकि जिनको हम मेज़र करने जा रहे थे वो मेज़र हो जाएं। उसमें अगर आप बिल्कुल सिंपल तरीके से सोचें तो रिकॉल की ज़रूरत हो सकती है, रिकॉल ऑफ सूटेबल इंफॉर्मेशन जो मैंने पढ़ाया था, उसको और अपने रिकॉल किए हुए मटेरियल को तरतीब देना, ऑर्गेनाइज़ करना, उससे एक डिफेंसिबल कंक्लूजन बनाना। ये जो मैंने अल्फाज बोले, ये अल्फाज असल में मुख्तलिफ़ सलाहियतें हैं, स्किल्स हैं।
जो हम अपने इन एसे टाइप आइटम्स के ज़रिए से चेक करना चाहते हैं कि स्टूडेंट में ये सलाहियतें डेवलप हुई या नहीं हुई। इसके लिए हम ये चाहेंगे कि सवाल इतना स्ट्रक्चर्ड ज़रूर हो कि स्टूडेंट को ये जो काम मैंने अभी तीन चार बोले और इसके अलावा और भी होते हैं, ये काम उसको ज़रूर करने पड़ें या उसके लिखे हुए जवाब में से मैं पढ़ के ये फ़ैसला कर सकूं कि ये कंक्लूजन ड्रा कर सका है कि नहीं, इसका मटेरियल ऑर्गेनाइज्ड है या नहीं है, इसने रेलेवेंट इंफॉर्मेशन को कलेक्ट भी किया है या नहीं किया। और इसके साथ साथ ये मेरी दी गई लिमिट में, यानी मैंने उसे कहा कि एक हज़ार वर्ड्स में जवाब दे दो, ठीक है, पाँच सौ अल्फाज में जवाब दे दें, तो क्या वो उतने दिए गए लिमिटेड स्पेस के अंदर उसका जवाब दे भी सकता है या नहीं। ये बातें मुझे क्योंकि चेक करनी होती हैं सारी, लिहाजा क्वेश्चन का स्ट्रक्चर बनाते वक्त मुझे ये ध्यान रखना है कि सवाल ओपन होने का मतलब ये नहीं है कि उसकी समझ ना आए या वो एम्बिगुअस ना हो या उसकी लिमिट्स ना तय हुई हों। सवाल ओपन का मतलब ये होता है कि वो स्पेसिफिक होगा, लेकिन उसके अंदर स्टूडेंट की अपनी सोच और ये जो स्किल्स मैं देखना चाह रहा था, ये स्किल्स उसके अंदर मेज़र होनी चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल ये जो सवाल आपके सामने है ये एक मिसाल हो सकता है, list the similarities and differences. So दो बातें जो मैं देखना चाहता हूँ, सिमिलैरिटीज़ और differences in the process of cell division in meiosis and mitosis. ये बायोलॉजी में दो सेल डिवीजन के तरीके हैं, उसे पूछा है कि इन दोनों तरीकों में आप बताइए सिमिलैरिटीज़ ऑफ प्रोसेस क्या हैं और डिफरेंसेस ऑफ प्रोसेस क्या हैं। सो स्किल्स वाज़े हैं क्या देखनी है, कंटेंट वाज़े है कि कौन से कंटेंट में से इसका जवाब आएगा और ये लिमिटेड जवाब होगा। सो, लिहाजा जो उससे रिक्वायरमेंट है वो देखें, लिस्ट लिखा हुआ है लफ्ज़, एनालाइज नहीं लिखा, कुछ और नहीं लिखा, लिस्ट करो इन चीज़ों को। सो, ये तीन चार कंपोनेंट जो हैं वो इसके अंदर लाजमी है। लिस्ट आगे आ गया, यानी लिस्ट से मुराद है वो स्किल जो आप देखना चाहते हैं, किस ज़रिए से देखना चाहते हैं, सिमिलैरिटीज़ और डिफरेंसेस की फॉर्म में, और कहाँ से किसके बारे में देखना चाहते हैं, सेल डिवीजन के प्रोसेसेस के बारे में देखना चाहते हैं। सो, ये हमारी लिमिटेशंस है। इसी तरह लिस्ट ज़रूरी नहीं है कि हर सवाल में आए, हम मुख्तलिफ जो स्किल्स इसके ज़रिए से मेज़र कर सकते हैं। हम बच्चों से एनालिसिस ऑफ रिलेशनशिप पूछना हो तो इन सवालों के ज़रिए पूछ सकते हैं, कंपेयर और कंट्रास्ट दो पोजीशंस को करना हो तो उसके बारे में सवाल बनाए जा सकते हैं, कॉज एंड इफ़ेक्ट रिलेशन देखा जाता है, डाटा को ऑर्गेनाइज करना उन्हें आता है या नहीं आता इसके लिए सवाल बनाए जा सकते हैं, उनका पॉइंट ऑफ व्यू इसके बारे में पूछा जा सकता है। हाइपोथेसिस फार्मूलेशन अगर आप देखना चाहते हैं उन्हें आती है कि नहीं तो उसके बारे में इस तरह के सवाल बनाए जा सकते हैं। किसी चीज़ की स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस को भी चेक किया जा सकता है इन सवालों के ज़रिए से। मुख्तलिफ सोर्सेज से डाटा को इंटीग्रेट करके एक ख़ास शक्ल का कंक्लूजन ड्रॉ करना, ये सलाहियत भी इन आइटम्स के ज़रिए से चेक की जा सकती है। इसी तरह से अगर आप टीचर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि टीचर इन क्वेश्चंस को कब इस्तेमाल कर सकता है।
जब टीचर ये चेक करना चाहता हो, ऐसा सवाल बनाना चाहता हो कि बच्चा ना सिर्फ उसकी पूछी हुई इंफॉर्मेशन उसे प्रोड्यूस कर दे, बल्कि उसको ये भी मौका दिया जाए कि वो इंफॉर्मेशन ख़ुद चूज़ करे, ख़ुद उसका इंतखाब करे, यानी उसे बहुत ज़्यादा पढ़ रखा है उसमें से मुनासिब जो ज़रूरी चीज़ है उसका इंतखाब करे और मुंतखब की हुई चीज़ या मुंतखब की हुई चीज़ों को एक कोहेरेंट वे में आपके सामने प्रेजेंट कर सके, तो टीचर इस तरह के सवाल का इस्तेमाल कर सकता है। इसी तरह जब आपके पास बहुत ज़्यादा कंटेंट है लेकिन आप उसमें से कुछ एक ख़ास कंटेंट जिसका नॉलेज आपने बहुत ज़्यादा डेप्थ में दिया था, आप ये चेक करना चाहते हैं कि क्या उसी डिटेल के साथ, उसी डेप्थ के साथ स्टूडेंट ने उसको पढ़ा भी या नहीं। सो आप वो इंपॉर्टेंट कंटेंट एरियाज़ उसमें से आइडेंटिफाई कर लेते हैं और उन लिमिटेड एरियाज़ में से फिर आप ऐसे टाइप सवाल बनाते हैं। जिन चीज़ों का अमूमी इल्म चेक करना होता है, लोअर लेवल का इल्म चेक करना होता है, उसके लिए हम आम तौर पे ऑब्जेक्टिव टाइप आइटम्स बनाते हैं। सो पूरी मैंने एक किताब पढ़ाई बच्चों को किसी कोर्स की, उसमें से वो एरियाज़ जो मैं समझता था कि ये बहुत तफसील से आने चाहिए क्योंकि इनकी इम्पोर्टेंस ज़्यादा है, इनका आगे अगली क्लासों में इस्तेमाल ज़्यादा है, उन एरियाज़ को पहले मैं आइडेंटिफाई कर लेता हूँ कि अहम कौन से हैं और फिर उनमें से मैं बच्चों को कहता हूँ कि वो उनमें से सवाल बनाता हूँ ऐसे टाइप, ताकि मैं चेक कर सकूँ कि जिस तफसील और डेप्थ के साथ मैंने पढ़ाया उसी तफसील और डेप्थ के साथ इन्होंने सीखा या नहीं सीखा। सो, मैं इसको यहाँ कंक्लूड करता हूँ कि इन ऐसे टाइप आइटम्स जो हम बनाते हैं सवालात, इनका मकसद हायर ऑर्डर लर्निंग को चेक करना होता है। लोअर ऑर्डर लर्निंग को चेक करने का इससे ज़्यादा एफिशिएंट तरीका ऑब्जेक्टिव टाइप आइटम्स है। इन सवालों का इस्तेमाल आपको महदूद करना चाहिए और सिर्फ उन सूरतों में करना चाहिए जब आप हायर ऑर्डर लर्निंग चेक करना चाहते हैं।